Hello friends, welcome to our channel current affair updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ। याद रखिएगा इस लेक्चर को ज़रूर देखिएगा, एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको मार्क्स स्कोर करने हैं तो एंड तक आप ज़रूर देखेंगे। इसका मैं रीज़न भी दूंगा कि लेक्चर क्यों इंपॉर्टेंट है और इसका कुछ एमसीक्यू भी मैं आपको बताऊंगा। टॉपिक है कोपेनहेगन क्लासिफिकेशन, याद रखिएगा। तो कोपेनहेगन क्लासिफिकेशन एग्जाम में हमेशा हर साल क्वेश्चन आता है और मेरा मानना है ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आता है तो मैक्सिमम लोग इस क्वेश्चन को छोड़ के आते हैं। मैं बताऊंगा किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। इंडियन geography का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखिएगा, और एग्जाम में क्वेश्चन डन मानिए आपको देखने को मिलेगा। तो मैं इस लेक्चर को बहुत सिंपल वे में, बहुत छोटे तरीके से आपको याद करा दूंगा। इसमें आपको क्वेश्चन किस तरह आएंगे वो भी बताऊंगा और आप क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। तो प्लीज़ इस लेक्चर को एंड तक जरूर देखना अगर आपको मार्क्स स्कोर करने हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कोपेनहेगन क्लासिफिकेशन। ये climatic regions of India, India के पर्सपेक्टिव से मैं डिस्कस करूंगा। ओके, तो जितने भी क्लासिफिकेशन है इसके उसको डिस्कस करूंगा, किस तरह क्वेश्चन आते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। सीधा मैं क्वेश्चंस पर मूव करना है। ओके, तो क्लासिफिकेशन पे आता हूं अकॉर्डिंग टू इंडिया। ओके, तो इंडिया के बेसिस में आप देखेंगे मैं नाइन टाइप का क्लासिफिकेशन आपको बताने वाला हूं और वो आपको याद रखना है और उसी से क्वेश्चन आएगा किस तरह का। सबसे पहला जो है climatic regions of India को अगर मैं डिवाइड कर रहा हूं कोपेनहेगन क्लासिफिकेशन में, तो मैं नाइन पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं। ये नाइन पार्ट कौन कौन से हैं? सबसे पहला पार्ट है ई। इसको डिनोट किससे करते हैं? डिनोट किससे करते हैं? ई से। तो आप ई यहाँ पर देख रहे होंगे कश्मीर साइड में, जहाँ बहुत ठंड होती है, कश्मीर हिमाचल साइड में, तो उसको हम ई से डोनेट डिनोट करेंगे। ओके, तो मतलब ई मतलब क्या हो गया? याद रखना पोलर रीजन, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर का रीजन है। तो मैंने लिख भी रखा है जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, जहां पर गर्मी में भी याद रखिएगा हॉटेस्ट मंथ भी जो रहता है उसका टेम्परेचर जीरो डिग्री से टेन डिग्री सेंटीग्रेड तक ही होता है। तो याद रखिएगा ई से आपको याद रखना है जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश। ऐसे भी याद कर सकते हो, आपको ठंड लगती है ठंडे एरिया में तो ई करके करते हो ना आप, जैसे ठंड लगती है, एक सिंपल वे है, तो ई से आप याद कर सकते हो ठंडा area, that is polar type. Okay, अब उसी के बगल में आप देखेंगे ईटी दिख रहा है, उत्तराखंड आपको दिख रहा होगा ईटी, ठीक है। तो ईटी से आपको याद रखना है tundra type. Okay, I hope आपने ग्रासलैंड्स पढ़े होंगे, ठीक है, ग्रासलैंड्स पढ़े होंगे। फिर आपने, अगर मैं आपको बताऊं बायोम्स अगर आपने पढ़े होंगे मेरे एनवायरनमेंट क्लास में, तो टुंड्रा बायोम पढ़ा होगा, ग्रासलैंड्स मैंने पढ़ाए हुए हैं, वहाँ पर सवाना, याद रखिएगा आपको स्टेपे, ग्रासलैंड, ये सब मैंने पढ़ाया हुआ है। तो वो पढ़ा होगा तो आसान है, नहीं भी पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी याद रखिए जो ईटी है वो टुंड्रा टाइप है, ठीक है। टुंड्रा टाइप आप देखेंगे हिली एरियाज में अगर आप जाएंगे तो आपको टुंड्रा वेजिटेशन देखने को मिलती है। तो टुंड्रा साइड ईटी है, याद रखिएगा। मतलब देखा जाए तो उत्तराखंड माउंटेन रीजन, यहाँ पर भी आप देखेंगे तो एवरेज टेम्परेचर जो रहता है वो यहाँ पर कितना रहेगा, एवरेज टेम्परेचर जीरो से टेन डिग्री सेंटीग्रेड ये यहाँ पर रहता है। तो याद क्या करना है, याद ये करना है कि ई करके अगर आए तो आपको रखना है जम्मू एंड कश्मीर, ठंडा एरिया, पोलर रीजन, और ईटी आए तो आपको याद रखना है उत्तराखंड का रीजन, जिसको आप टुंड्रा रीजन कह सकते हैं। मतलब पोलर से थोड़ा सा कम अगर हम आएंगे तो आता है टुंड्रा, याद रखिएगा। मतलब अगर हम यहाँ पर जाएं तो ऊपर साइड पोलर होता है, अर्थ की अगर मैं बात करूं तो उस पोलर के बाद जो आता है वो टुंड्रा आता है। तो आप देख सकते हैं ई के नीचे आए तो ईटी आ गया, that is tundra. Okay, आगे बात करते हैं, दो तो हो गए, अब आगे कैसे याद करना है।
अगले है डीएफसी। अब डीएफसी क्या है? आई होप आपने अगर geography पढ़ी होगी तो दाफला हिल्स पढ़ी होगी, मैंने पढ़ाया अरुणाचल प्रदेश में दाफला हिल्स है। तो डीएफसी भी आप देखिए अरुणाचल प्रदेश में बना हुआ है कि नहीं? बिल्कुल, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम और कुछ पार्ट असम का हम कह सकते हैं। तो अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और कुछ पार्ट असम का, ये है डीएफसी। डीएफसी से याद रखना है डाफला हिल्स, डीएफसी तो याद हो जाएगा। तो डीएफसी डाफला हिल्स है, याद रखिए सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और some portion of Assam also, ठीक है। यहां पर क्या होगा? ऑफकोर्स ये भी कोल्ड एरिया होगा, तो कोल्ड है, ह्यूमिड विंटर्स है, बारिश भी आपको पता है इसी रीजन्स में होती है, तो ह्यूमिड विंटर्स है विथ शॉर्टर समर, याद रखना है विथ शॉर्टर समर है डीएफसी। और ट्रिक मैंने अभी आपको बताया डाफला हिल्स, ये ट्रिक है। ओके, तो डीएफसी अगर पूछे कि भाई सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश में कौन से टाइप का क्लाइमेटिक रीजन्स हैं अकॉर्डिंग टू कोपेनहेगन क्लासिफिकेशन, तो आपको आंसर क्या लगाना है, दैट इज डीएफसी। ओके, अब आते हैं फोर्थ में। सो फोर्थ बहुत आसान है, दिल्ली गए हो, दिल्ली में गेम्स हुए थे कॉमनवेल्थ गेम्स, आई होप आपको याद होंगे। तो सीडब्ल्यूजी कॉमनवेल्थ गेम्स, तो दिल्ली के आसपास आप देख लो आपको राजस्थान मिल जाएगा, ईस्टर्न राजस्थान, आपको यूपी पूरा मिल रहा है, नॉर्दर्न प्लेन, इवन आपको वेस्ट बंगाल मिल रहा है, बिहार मिल रहा है, और देखिए असम साइड का भी रीजन आपको मिल रहा है, प्लस एमपी का भी मालवा का कुछ बेल्ट यहां पर आ रहा है। ओके, तो ये पूरा रीजन जो है वो है सीडब्ल्यूजी, कॉमनवेल्थ गेम्स के नाम से आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए मैं लिखा भी गंगा प्लेन, पूरा नॉर्दर्न प्लेन है, ठीक है, फिर आपको ईस्टर्न राजस्थान भी मिल रहा है, ओके, असम मिल रहा है, मालवा प्लेट्यू मिल रहा है, याद रखिएगा, बिहार तो मिल ही रहा है, वेस्ट बंगाल मिल रहा है, इसको हम कहते हैं सीडब्ल्यूजी, ठीक है, फोर्थ टाइप है ना। यही क्या है, कैसा टाइप होगा, यहां पर होगा monsoon type with dry winters, याद रखिएगा ड्राई विंटर्स है और मानसून है, ठीक है, monsoon region with dry winters, ये भी आपको याद रखना है। तो चार हो गए, सीडब्ल्यूजी मैंने बता दिया, दिल्ली के नाम से याद कर लिया। अगला क्या है, अगला फिफ्थ जो है, अब आपको याद रखना है अगर डेजर्ट रीजन में जाएंगे तो कैपिटल बी से स्टार्ट होगा, ऐसा याद कर लो। जैसे अभी कैपिटल ई क्या बताया था मैंने आपको कि भाई वो पोलर रीजन है, वैसे आपको याद कर लेना है डेजर्ट, डेजर्ट रीजन में हम कैपिटल बी से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो दो बने हुए हैं, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, ठीक है, बी डब्ल्यू कैपिटल है और फिर एच डब्ल्यू स्मॉल में है, और बी एस एच डब्ल्यू। तो देखिए इन दोनों में अगर डिफरेंस देखा जाए तो डब्ल्यू और एस का ही फर्क है कि नहीं, ओके बिल्कुल फर्क है। सो डब्ल्यू से कैसे याद करेंगे, तो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, तो डब्ल्यू जो कैपिटल डब्ल्यू का डिफरेंस है यहाँ पर, तो यार कि डब्ल्यू से एकदम वेस्टर्न रीजन, किधर का रीजन, एकदम वेस्टर्न रीजन। तो राजस्थान का अगर हम बात करें तो एकदम वेस्टर्न रीजन, ठीक है, याद रखिएगा, that is B W H W. तो याद रखिएगा डब्ल्यू से मैंने वेस्टर्न बना दिया तो एकदम वेस्टर्न, तो क्या लिख भी रहे हैं क्या, मेजॉरिटी ऑफ वेस्टर्न राजस्थान, जो एकदम पाकिस्तान से आप देख रहे हो जुड़ी हुई है, ठीक है। और यहां पर इसको कहेंगे हॉट डेजर्ट टाइप, क्या कहेंगे, हॉट डेजर्ट टाइप, ठीक है। चलो अगला देखते हैं बी एस एच डब्ल्यू। अब यहां पर डब्ल्यू की जगह क्या आ गया, एस आ गया है, ठीक है। तो अब ये थोड़ा सा कंपेयर टू एकदम वेस्टर्न से थोड़ा इधर आ जाएंगे हम, है तो राजस्थान का ही एरिया रहेगा, तो ये एस है तो सेमी एरिड कह सकते हैं, ठीक है। तो एकदम डेजर्ट टाइप नहीं होगा, सेमी एरिड स्टेपे टाइप, याद रखिएगा स्टेपे ग्रासलैंड का टाइप है, ठीक है। तो याद रखिए सेमी, यहाँ पे ग्रासेस होती हैं स्टेपे में भी, याद रखिएगा, तो सेमी एरिड स्टेपे टाइप है बी एस एच डब्ल्यू, है ना। और ये दो जगह हैं, अब आप देख रहे होंगे यहां पर भी है और यहां पर भी आप देख रहे होंगे थोड़ा सा बना हुआ है।
यहां पर और यहां पर दो जगह है तो कह सकते हैं, और यहां पर दोनों जगह बारिश बहुत कम है, याद रखिएगा। तो ये जो है रेन शेडो एरिया है, कौन सा रीजन है? रेन शेडो एरिया, मतलब रेन शेडो एरिया मैंने पढ़ाया जहां बारिश कम होती है, तो रेन शेडो एरिया यहां का है। तो देखिए आंसर क्या है कि some rain shadow portion of Western Ghats, जो वेस्टर्न घाट्स में जहां बारिश कम होती है रेन शेडो एरिया वो है बी एस एच डब्ल्यू। और जो मैंने अभी आपको बताया राजस्थान का जो एडजॉइनिंग एरिया है हरियाणा गुजरात का, याद रखिए ये देखिए हरियाणा, ठीक है, गुजरात, ठीक है, और ये राजस्थान का कुछ एरिया है, ठीक है, और गुजरात का भी ये रीजन है, तो इसको हम क्या कहते हैं, that is B S H W, ठीक है, तो semi arid steppe type, okay. तो ये आपका रखना, कितने हो गए, ये हो गए टोटल छः। और आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं सातवें में, सेवेंथ। सेवेंथ है ए डब्ल्यू। ए डब्ल्यू क्या है, ये पूरा पेनिनसुलर इंडिया देख रहे होंगे तो ए डब्ल्यू आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो ए डब्ल्यू ऐसे याद कर सकते हो कि चलते हैं अपन, आजा वेस्ट बंगाल चलें, ठीक है, देखो वेस्ट बंगाल साइड जा रहा है कि नहीं, आजा वेस्ट बंगाल चलें, ऐसा कुछ शॉर्ट फॉर्म बना सकते हो। तो ये जो है ये है ट्रॉपिकल सवाना टाइप। कौन सा टाइप है? सवाना। ग्रासलैंड्स में ही सवाना ग्रासलैंड होते हैं, तो ट्रॉपिकल सवाना टाइप का है, याद रखिएगा। और ए डब्ल्यू आजा वेस्ट बंगाल चले, ऐसे याद कर सकते हो। ये पूरा एरिया है। इस एरिया में अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल पेनिनसुलर प्लेट्यू का मेजर पोर्शन है, एक्सेप्ट मालाबार कोस्ट और कोरोमंडल। ये आपका कोरोमंडल है और ये आपका मालाबार कोस्ट है। इसको छोड़ के मेजरली आप देखेंगे ए डब्ल्यू कहां पर है, पेनिनसुलर प्लेट्यू में है, वही लिखा हुआ exception Coromandel and Malabar region. Okay, next आते हैं, नेक्स्ट है ए एस। ए एस कहाँ है? ए एस है ये वाला, ठीक है, मतलब आंध्रा साइड में दिख रहा है ना, आंध्रा साइड, ये आंध्रा है, तमिलनाडु है, तो ए एस आंध्रा साइड ऐसे याद कर लो। तो आंध्रा साइड में कौन सा कोस्ट है ये? ये है कोरोमंडल कोस्ट। तो याद रखिएगा ए एस कौन सा टाइप है, ये है कोरोमंडल कोस्ट, आप कह सकते हैं तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की बॉर्डर यहां पर जुड़ रही है, ठीक है। इसका टाइप हम कहेंगे ए एस को आंध्रा साइड, शॉर्ट फॉर्म है याद करने का। Monsoon type with dry season in high sun period, याद रखिएगा monsoon type with dry season in high sun period, okay. और शॉर्ट फॉर्म है ये है आंध्रा साइड, ये आपको याद कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब ये देखा जाए तो मैंने एट करा दिया, अब नाइन्थ बचा है। नाइन्थ कौन सा है? नाइन्थ जो है वो है ए एम डब्ल्यू। ए एम डब्ल्यू मतलब इधर साइड, ठीक है, that is Malabar coast side में। सो ए एम डब्ल्यू की अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा इसमें सबसे पहले आपको याद रखना है, शॉर्ट फॉर्म ऐसे बना सकते हैं कि आजा मस्ती करें वेस्टर्न घाट्स में, ठीक है, A M W, A M W, आजा मस्ती करें वेस्टर्न घाट्स में, वेस्टर्न घाट्स का ही एरिया है ये, ठीक है, जिसको हम एक तरह मालाबार रीजन कह रहे हैं, है ना। यहां पर याद रखिए मुंबई के साउथ में आप देखेंगे ऑन द वेस्टर्न शोर, तो मुंबई के साउथ में आप देखिए ऑन द वेस्टर्न शोर आपके ए एम डब्ल्यू बना हुआ है, जिसको आप जैसे केरल जाते हैं तो वहां का क्लाइमेटिक रीजन क्या है, ए एम डब्ल्यू, याद रखिएगा। That is monsoon type with short dry winter season. Winter season बहुत शॉर्ट होता है और मानसून टाइप है, ठीक है, और मैंने आपको रीजन भी बता दिया है। तो ये थे नाइन क्लाइमेटिक वेजिटेशन, याद रखिए, sorry climatic regions of India according to Koppen's classification. So nine regions मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ई है, ठीक है, फिर ई टी मैंने आपको बताया, फिर मैंने डाफला वाला बताया डी एफ सी, फिर सी डब्ल्यू जी मैंने आपको बताया, फिर मैंने आपको बताया डेजर्ट का D D D capital B capital B याद रखना है आपको, फिर ए डब्ल्यू बताया मैंने आपको, ठीक है, फिर ए एस बताया और फिर ए एम डब्ल्यू बताया, ठीक है। तो ये थे। अब आप कहोगे सर ये आपने क्या पढ़ा दिया है, ये जो मैंने पढ़ा दिया क्वेश्चन डायरेक्ट आ रहे हैं, ऐसे कैसे आ रहे हैं क्वेश्चन आप पूछोगे तो चलो क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आया है उत्तराखंड के पीसीएस 2016 में। क्वेश्चन किस तरह आ रहा है, अब ये क्वेश्चन देखते ही आधे लोग के तो चक्कर ही आ जाते हैं, मार्क क्या करें। अभी आप बना लोगे कैसे, क्वेश्चन पढ़ते हैं कि कोपेनहेगन क्लासिफिकेशन ऑफ क्लाइमेट के अकॉर्डिंग, ठीक है, इनमें से किसने सबसे बेस्ट डिस्क्रिप्शन दिया है north east India including north Bengal, मतलब नॉर्थ बंगाल और नॉर्थ ईस्ट इंडिया दोनों ही कवर करे। तो देखा जाए तो ये इंडिया है फॉर एग्जांपल, तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया भी कवर करे और बंगाल भी कवर करे, तो दाफला वाला तो हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि वो तो बंगाल को कवर कर ही नहीं रहा था। अब आपको याद आएगा सर वो आपने सी डब्ल्यू जी बताया था जो कॉमनवेल्थ गेम्स वाला, ठीक है, वो पूरा बंगाल को भी कवर कर रहा था और असम साइड भी जा रहा था, नॉर्थ ईस्ट भी जा रहा था। तो सी डब्ल्यू जी कहाँ है? सीधा आंसर डी है। तो सी डब्ल्यू जी ब्रैकेट में लिखा हुआ है humid sub tropical climate with dry winters, आपको सी डब्ल्यू जी सीधे देख के मार्क कर देना है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये देखिए ये है आंसर, ये है सी डब्ल्यू जी, मैंने बताया था ना, तो बंगाल और नॉर्थ ईस्ट को ये कवर कर रहा है। देखिए किस तरह क्वेश्चन आया उत्तराखंड पीसीएस में। और मैं आपको क्वेश्चन बताता हूं किस तरह आ रहे हैं। ये क्वेश्चन देखिए यूपी यूपीएससी के CAPF central arm police force 2016 में क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या है कि इनमें से कौन सा क्लाइमेटिक टाइप कोपेनहेगन स्कीम में बेस्ट सूटेड है to describe climate of western fringe of Rajasthan, मतलब राजस्थान का जो वेस्टर्न पार्ट है उसको बताए। अभी मैंने बताया था राजस्थान की बात है तो कैपिटल बी वाला याद रखना, डेजर्ट वाला। अब कैपिटल बी वाला एक ही आंसर है, B W H W, W से वेस्टर्न मैंने बताया भी था, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, सीधा आंसर हो गया, कोई देखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। और सीधा हो गया बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, क्योंकि अभी मैंने आपको ये समझाया कितना आसान क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आया है बिहार पीसीएस में, अभी बिहार पीसीएस का नोटिफिकेशन भी आ गया है। Okay, so this also important. Question क्या है कि कोपेनहेगन climatic classification से the climate of north Bihar, north Bihar का क्लाइमेट कौन सा है? अब आप कहेंगे सर ये तो अभी याद कराया, सी डब्ल्यू जी जो था वो अभी आपने बताया बिहार में वो भी था, तो आंसर हो गया ए सी डब्ल्यू जी। क्वेश्चन पूछने का तरीका आप देख रहे हो ना कि इसका आंसर सी डब्ल्यू जी कैसे हो गया, क्योंकि पूछा इसने नॉर्थ बिहार में, तो बिहार पीसीएस का क्वेश्चन था ये। ऐसे वेस्ट बंगाल का पूछ लेंगे तभी सी डब्ल्यू जी आंसर होगा, याद रखिएगा। तो ये होते हैं तरीके। अभी राजस्थान के क्वेश्चन आ सकते हैं, राजस्थान पीसीएस का भी नोटिफिकेशन आ गया है। ओके चलिए और एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। यूपीएससी के 2020 के सीएपीएफ में क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है कि according to Koppenhagen climatic classification great northern plains are represented by, great northern plains. अब कुछ देखो, अब जिनको नहीं पढ़ा है जिन्होंने ये, तो इसको देखते रहेंगे और मार्क क्या करेंगे, कुछ नहीं मार्क करेंगे। बट जिन्होंने मेरी ये क्लास ये 10 मिनट की अटेंड कर ली है, तुरंत मार्क करेंगे नॉर्दर्न प्लेन मतलब सर सी डब्ल्यू जी क्लाइमेट। समझ रहे हैं ना किस तरह मार्क कर रहा हूं। कोरोमंडल पूछ लेंगे, हो सकता है मालाबार कोस्ट पूछ लें, आपको सब मार्क कर देना है। इतना सिंपल तरीके से मैंने आपको बता दिया है। ये 9 तरीके देखो, ट्रिक बनाओगे तो ही याद होगा।
समझाते लोग रहते हैं, लेकिन मैंने आपको सीधे आपको ट्रिक्स बता दिए और ये भी बता दिया कि एग्जाम में अगले जो पीसीएस आ रहे हैं, ठीक है, उसमें क्वेश्चन आ रहा है, geography जहां जहां आ रही है इंडियन geography, वहां पर एक क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो ये था मेरा Lecture. I hope मैंने Koppen's Climatic Classification जो कि बहुत डिफिकल्ट होता है, लोग बहुत कुछ पढ़ते रहते हैं, एक सिंपल वे में आपको समझा दिया है। ओके, याद रखिएगा आप मेरे नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं, ये मैं बता दूं, ठीक है। हर सब्जेक्ट के मेरे हैंड रिटन नोट्स जो हैं वो आ चुके हैं। ऑर्डर करने के लिए आपको नीचे मेरे नंबर दिया हुआ है, किसका, व्हाट्सएप का, आप मुझे व्हाट्सएप करिए और जितने भी हैंड रिटन नोट्स हैं, ठीक है, मैं आपको सारे दिखाई दे रहा हूँ, हर सब्जेक्ट के आगे Current Affairs हो, geography हो, इकोनॉमिक्स हो, इन सबको ऑर्डर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नीचे जो व्हाट्सएप नंबर दिया है उस पर मुझे व्हाट्सएप करने पड़ेंगे, तो मैं आपको सारे नोट्स जो हैं ये ईजिली प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो नोट्स का सैंपल वगैरह आप देख सकते हैं, इंडियन geography वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्लासिफिकेशन मैंने आपको बताया ये इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह के मैं लेक्चर्स बनाता रहता हूँ, ठीक है। आपको Lecture पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Current Affairs के साथ स्टैटिक पार्ट भी लोगों ने डिमांड की, तो मैं स्टैटिक पार्ट पे भी लेक्चर्स बनाता रहूंगा, ठीक है। Current Affairs पे भी लेक्चर्स आते रहेंगे, बट ऐसे टॉपिक जो मुझे लगता है कि हर पीसीएस में आ रहा है क्वेश्चन, ओके, और लोग नहीं बना पा रहे हैं, बहुत लोग कह रहे थे सर इन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, तो मैंने एक ट्रिक बना दी है और I hope आपको ये नाइन टाइप के क्लाइमेटिक रीजन्स याद रहेंगे और आप एग्जाम में क्वेश्चन ईजिली बनाएंगे। तो बिहार पीसीएस और राजस्थान पीसीएस का नोटिफिकेशन आ गया है। जो भी स्टूडेंट्स का यूपीएससी में नहीं हुआ है या अभी यूपी पीसीएस में नहीं हुआ है, याद रखिएगा, जो भी जिन स्टूडेंट्स का नहीं हुआ वो क्या करें, राजस्थान और बिहार पीसीएस का फॉर्म जरूर भर दें, ओके, और फिर हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं, हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ऐप को डाउनलोड करें, वहाँ पर मेरी क्लासेस हैं उनको देखो और मेरी Current Affairs की क्लासेस देखते रहो। नोट्स वगैरह मैं आपको सारे प्रोवाइड कर दूंगा, नोट्स ले लो, जो भी राजस्थान और बिहार का पेपर सब लोग भर सकते हो आप लोग, याद रखिएगा। आप किसी भी स्टेट से इन दोनों पीसीएस को दे सकते हो। अगर आपका यूपी का एग्जाम या किसी का एग्जाम नहीं हुआ है तो आप इन दोनों एग्जाम को, इन, इन दोनों के फॉर्म भरो और नोट्स ऑर्डर कर लो और मेरे लेक्चर्स देखते रहो, आपका एग्जाम ईजिली क्रैक हो जाएगा। तो अभी भी जिनका एग्जाम क्रैक नहीं हुआ है, यूपीएससी जिनका रुका हुआ है, सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी आप राजस्थान और बिहार के दोनों के पीसीएस के फॉर्म जरूर भरें। कोई डाउट क्वेरी है वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं। और ये ट्रिक कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। और ये ट्रिक क्यों इंपॉर्टेंट है मैंने बता दी, क्वेश्चंस क्योंकि आ रहे हैं एग्जाम में, इसलिए ये ट्रिक बताना बहुत ज़रूरी था कि आप इन क्वेश्चंस को बना सकें। कोई डाउट क्वेरी वो भी बताइए और मैं आपके कमेंट्स रीड करता हूं। तो प्लीज़ इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर ज़रूर करें, इसमें सिंपल वे में किस तरह पढ़ाया जाता है ये लोगों को पता चल सके। Okay, so thank you and have a nice day.